मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
Welcome दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेकर आया हूं Himachal CHO exam question paper की आंसर की। तो दोस्तों देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आए थे एग्जाम के अंदर। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखते हैं अपन क्या है क्वेश्चन में। Meaning of H S prescription is, ठीक है, एच एस का मतलब क्या है, जो एच एस है उसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा, यहाँ पे सही आंसर है वो है at bed time. H S का मतलब होता है एट बेड टाइम। अगर बात करें हम if necessary का मतलब होता है एस ओ एस, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है examination with help of stethoscope is called, ठीक है, स्टेथोस्कोप की तरह स्टेथोस्कोप से जो हम एग्जामिनेशन करते हैं उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा इसका, इसका सही आंसर है वो है अस्कल्टेशन। जो हम स्टेथोस्कोप से एग्जामिनेशन करते हैं उसे कहते हैं अपन अस्कल्टेशन। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है what is other name of megacolon, megacolon का दूसरा नाम क्या है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है इसका, यहाँ पे सही आंसर रहेगा वो रहेगा अपना स्क्रम्स डिजीज। देखो मेगाकोलन की बात करें अपन तो मेगाकोलन होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन होती है, जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है उसका आकार बढ़ जाता है, ठीक है, यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन क्या है, फूल जाती है। जैसे यहाँ पर ये लार्ज इंटेस्टाइन मानो ये फूल गई है, इसे हम ए गैंग्लियोनिक, ए गैंग्लियोनिक, गैंग्लियोनिक डिजीज के नाम से भी हम जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं इसे अपन, ए गैंग्लियोनिक डिजीज के नाम से भी इसे अपन जानते हैं। किसे, मेगा कोलन या स्कम्स डिजीज को। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर है मल्टीपल टीनी राइज वाइट और yellow white spot may be appear on the nose cheeks of the neonate, यानी कि जो नवजात शिशु होता है उसके चेहरे पर मल्टीपल छोटे छोटे दानों के रूप में उभर आना उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर है वो है मीलिया। जैसे ये नियोनेट्स का फेस होता है, नियोनेट के फेस पर क्या होता है कि जो नियोनेट का फेस होता है वहाँ पर मल्टीपल वाइट स्पॉट्स नजर आने लगते हैं छोटे छोटे से, उसे क्या कहते हैं अपन, तो उसे कहेंगे अपन, उसे क्या कहेंगे अपन, मीलिया कहेंगे, उसे कहेंगे अपन मीलिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है Apgar score used for assessment, यानी कि अपगार स्कोर किसके असेसमेंट में काम में लिया जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पे सही आंसर है वो है all of above. Apgar score में रेस्पिरेशन, रिफ्लेक्स, हार्ट रेट, इन सबको असेस किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर रहेगा वो रहेगा अपना all of above. Apgar score का टोटल स्कोर टेन होता है, या आपसे कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, और इसे कब असेस करते हैं, एक तो डिलीवरी के विद इन वन मिनट में और इसके बाद में फिर फाइव मिनट बाद। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है breast milk secrete during first three days after delivery which is thick yellow and rich protein is, यानी कि जो ब्रेस्ट का जो मिल्क है, यानी कि डिलीवरी के तीन दिन तक, डिलीवरी के यानी कि प्रसव काल के तीन दिन तक जो मिल्क निकलता है थिक येलो, उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, उसे कहते हैं अपन कोलेस्ट्रॉम्स। कभी आपसे एग्जाम में यह भी पूछा जा सकता है कि कोलेस्ट्रॉम में कौन सी एंटीबॉडी पाई जाती है, तो कोलेस्ट्रॉम में पाई जाती है वो आईजीए एंटीबॉडी पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है which is the most appropriate time of IUD insertion, यानी कि आईयूडी यानी कि इंट्रायूटेराइन डिवाइस का इंसर्शन का मोस्ट अप्रोप्रिएट टाइम कौन सा है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, आईयूडी तो जानते हो ना आप, आईयूडी किसे कहते हैं अपन, जैसे कॉपर टी है, ठीक है, ऐसे कॉपर टी है तो उसे क्या कहते हैं अपन, आईयूडी कहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है ड्यूरिंग और within ten days of menstrual cycle. तो ये करेक्ट आंसर है, लेकिन इसके ऊपर स्टार लगा लेना, कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, peg cell are seen in, जो पेग सेल है वो कहाँ पर पाई जाती है। तो पेग सेल कहाँ पर पाई जाती है, यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा अपना, यहाँ पे जो सही आंसर है वो है कहाँ पे पाई जाती है पेग सेल, पेग सेल पाई जाती है वो पाई जाती है किसके अंदर, फेलोपियन ट्यूब के अंदर। जो फेलोपियन ट्यूब होती है इसके अंदर पेग सेल पाई जाती है। जो सीलेटेड कॉलुमिनार एपिथेलियम टिश्यू होते हैं वहां पर पाई जाती है। एक तरह से इनका काम प्रोटेक्शन का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है W H O O R S packet include following except, ठीक है, यानी कि जो W S O, W H के अनु-, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो ओ आर एस का पैकेट है वो किस किस को इंक्लूड करता है, एक को छोड़कर। तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा अपना, यहाँ पे सही आंसर है वो है कैल्शियम कार्बोनेट। देखो ये तीनों किसके अंदर पाया जाता है, ओ आर एस पैकेट का जो घोल होता है यानी कि ओ आर एस पैकेट होता है उसके अंदर पाए जाते हैं, लेकिन कैल्शियम कार्बोनेट नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर एक्सेप्ट पूछा था तो हमारा सही आंसर है वो है डी वाला। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, thick white mucus discharge from for female genitalia is. ठीक है, जो फीमेल जेनाइटाइल होता है वहां से थिक म्यूकस वाइट डिस्चार्ज होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं अपन, उसे क्या कहते हैं? यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पर सही आंसर वो है सेमेग्मा। ठीक है, जो थिक वाइट डिस्चार्ज होता है, ठीक है, किससे? फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट से जो थिक वाइट डिस्चार्ज होता है उसे कहते हैं अपन सेमेग्मा। जो यहाँ पर स्किन के फोल्ड्स होते हैं, ठीक है, जो लेबिया माइनोरा लेबिया मेजोरा होता है, यहाँ पर क्या होता है? थिक वाइट डिस्चार्ज होता है, थिक वाइट डिस्चार्ज होता है, उसे कहते हैं अपन सेमेग्मा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है is characterized by episode of ingestion, rapid ingestion of large volume of food followed by induced vomiting. यानी कि इसमें क्वेश्चन में पूछा है कि लार्ज अमाउंट में इंजेक्शन करता है और फिर इसके बाद में वोमिटिंग को इंड्यूस कराता है। यानी कि पहले तो लार्ज अमाउंट में खाना, लार्ज अमाउंट में खा लेता है, फिर वोमिटिंग को इंड्यूस कराता है, इसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पर सही आंसर है वो है बोलूमिया नर्वोसा। इसे क्या कहते हैं अपन? वोल्यूमिया, सॉरी बोलूमिया नर्वोसा कहते हैं। एनोरेक्सिया नर्वोसा का मतलब क्या होता है? इसके अंदर ये मोस्टली, मोस्टली किसमें पाया जाता है? अडोलसेंट, अडोलसेंट जो होती है, अडोलसेंट जो गर्ल्स, अडोलसेंट जो गर्ल्स होती है उसके अंदर पाया जाता है। ये क्या है? फूड का, फूड को, फूड जो फूड है उसे कम मात्रा में लेती है, क्योंकि due to fear of weight gain. ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है वो अपना है पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, क्वेश्चन में पूछा है to relieve from dyspnoea the appropriate position to be used in. Dyspnoea से जो यानी कि ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है उससे कौन सी पोजीशन में आराम मिलता है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो, वो है फाउलर पोजीशन। तो यहाँ पर सही आंसर है वो अपना है डी वाला। देखो फाउलर पोजीशन क्या कैसी होती है? ये फाउलर पोजीशन होती है, यहाँ पर ऐसे पेशेंट बैठ जाता है, उसे कहते हैं अपन फाउलर पोजीशन। देखो ये उपयुक्त क्यों है? क्योंकि इसके अंदर जो लंग्स है वो अपराइट पोजीशन में पाए जाते हैं। जो लंग्स क्या है इसके अंदर अपराइट पोजीशन के अंदर पाए जाते हैं। तो ये सबसे बेस्ट पोजीशन है कौन सी? डी वाली। नेक्स्ट बात कर ले अपन, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है what is term for device use take the place of a missing body part. यानी कि कोई डिवाइस को यूज करना, बॉडी पार्ट का मिसिंग हो जाना, उसे क्या कहते हैं? यानी कि किसी बॉडी पार्ट का मिस हो जाने पर हम किसी डिवाइस का उपयोग करते हैं तो उसे क्या कहते हैं?
तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं प्रोथेसिस। क्या कहते हैं उसे अपन, प्रोथेसिस कहते हैं, प्रोथेसिस। ठीक है, प्रोथेसिस। जैसे समझ में आ गया, जैसे किसी कोई इंडिविजुअल है, मान लो किसी का लेग एम्पुटेशन कर दिया हो, क्या कर दिया हो, लेग एम्पुटेशन कर दिया हो। लेग एम्पुटेशन करने के बाद में क्या है, यहाँ पर जैसे अपन ने कोई उपयोग में लिया है, कोई दूसरा जो कि आर्टिफिशियल है उसको उपयोग में किया है, आर्टिफिशियल लेग को उपयोग में लिया है, तो इसे कहेंगे अपन प्रोथेसिस। ठीक है, क्या कहेंगे उसे अपन, उसे कहेंगे अपन प्रोथेसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है Heimlich manoeuvre abdomen thrust is use for patient who has. ठीक है, यानी कि हेमलिच मैनूवर और एब्डोमेन थ्रस्ट किसके कौन से पेशेंट के लिए काम में लिया जाता है ये। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर क्या है, यहाँ पे सही आंसर है वो है क्या है यहाँ पर, ब्लॉक एयरवे। ठीक है, ब्लॉक्ड एयरवे। ठीक है, यहाँ पर लॉक्ड आ गया, यहाँ पर आएगा ब्लॉक्ड एयरवे। ये क्वेश्चन आया हुआ है ब्लॉक्ड एयरवे, तो टाइपिंग में मिस्टेक हो गया, तो यहाँ पर आएगा ब्लॉक्ड एयरवे। समझ में आ गया, तो इसका सही आंसर है वो है ब्लॉक्ड एयरवे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, sign of separation placenta are the following except. ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Sign of separation placenta are following except, यानी कि इसके अंदर तीन साइन ऐसे हैं जो प्लेसेंटा के सेपरेशन पर होते हैं और एक साइन ऐसा है जो प्लेसेंटा के सेपरेशन पर नहीं होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पर सही आंसर है वो है टेम्परेचर राइजेज। देखो ये भी प्लेसेंटा सेपरेशन पर होता है, गूज ब्लड भी आता है और फंडस की fundus rise up to umbilicus ये भी होता है, लेकिन टेम्परेचर राइज नहीं होता है। जैसे ही प्लेसेंटा सेपरेट होती है, प्लेसेंटा यूट्रस से सेपरेट होती है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी, कौन कौन सी, पहली वाली सेकंड और थर्ड वाली, लेकिन ये नहीं होता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है sign of true labour are all following except. ठीक है, ट्रू लेबर का साइन है, ठीक है, एक को छोड़कर। Painful rhythmic make uterine contraction, dilation of OS, fetal movement show. तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पे सही आंसर है वो अपना फीटल मूवमेंट। देखो यहाँ पर बात कर रहे थे अपन ट्रू लेबर पेन की, किसकी बात कर रहे थे अपन, ट्रू लेबर की। तो यहाँ पर एक्सेप्ट में पूछा है। देखो फीटल, फीटल मूवमेंट तो होते रहते हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे जैसे पेन बढ़ता जाएगा ये भी सही आंसर है, और सर्विक्स का ओएस भी डायलेट हो, होता रहेगा ये भी सही आंसर है, और शो अपीयर होता है ये भी सही आंसर है। लेकिन बात करें अपन फीटल मूवमेंट की, तो फीटल मूवमेंट तो नॉर्मल भी होता है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो अपना है सी वाला, यानी कि इसका लेबर से कोई संबंध नहीं है फीटल मूवमेंट का। ठीक है, ये तो 16 वीक से ही स्टार्ट हो जाता है, कौन, फीटल मूवमेंट, जिसे हम क्विकनिंग कहते हैं।
तो यहाँ पर सही आंसर है वो है सी वाला, क्योंकि ये क्वेश्चन में पूछा था एक्सेप्ट। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है labour take place after days of last menstrual period, यानी कि लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड के बाद में कितने समय बाद, समय बाद प्रसव होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है वो है 280 डेज, यानी कि जो लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल जो पीरियड होता है उसका पहले दिन से कितने दिन बाद, 280 दिन बाद लेबर होता है, यानी कि डिलीवरी होता है। यहाँ पर बात करें अपन, short sightedness can be corrected by using of speckle spectacles with the lens, ठीक है, यानी कि जो शॉर्ट, जो शॉर्ट साइडनेस है, सॉरी निकट दृष्टि दोष है, उसे कौन से गूगल से करेक्ट किया जा सकता है, ठीक है, एक तरह से कौन से चश्मे से करेक्ट किया जा सकता है, यानी निकट दृष्टि दोष को। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है वो है कॉनकेव। देखो जो कॉनकेव होता है, यानी कि बात किया जाए यहाँ पर, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है मायोपिया, क्या पूछा है? मायोपिया। तो मायोपिया को करेक्ट किससे किया जाता है? कॉनकेव लेंस से। कॉनकेव लेंस कैसा होता है? ऐसे वाला, ठीक है, मायोपिया को कॉनकेव लेंस से करेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है the smallest bone of in human body is, यानी कि ह्यूमन बॉडी की स्मॉलेस्ट बोन है। तो ह्यूमन बॉडी की स्मॉलेस्ट बोन कौन है? वो है स्टेपीज। जो स्टेपीज है कान की बोन होती है, ये किसकी बोन होती है? ईयर की बोन होती है, कौन? स्टेपीज। और सबसे बॉडी की सबसे छोटी बोन होती है स्टेपीज, ठीक है। और बॉडी की सबसे छोटी मसल्स कौन है? स्टेपेडिस। स्टेपेडिस, ये भी आप पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, स्टेपेडिस, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है high fibre diet use for patient suffering from. High fibre diet कौन से पेशेंट को दी जाती है, यानी किस डिजीज से सफरिंग होता है तो उसको दी जाती है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है कॉन्स्टिपेशन। जो कॉन्स्टिपेशन पेशेंट है उसको क्या दी जाती है? High fibre diet. Next question की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है the frequency of breast feeding should be, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग कब कराना चाहिए। Determined by the hospital procedure, determined by the baby desire, determined by the rate at the at which mother produce milk, rigidity, sorry rigid 3 hour schedule. तो यहाँ पर जो ब्रेस्ट फीडिंग दी जाती है वो किस पे दी जाती है? बेबी डिजायर पे, ठीक है। जैसे बेबी की डिजायर है तभी हमें ब्रेस्ट फीडिंग देना है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है बी वाला। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।